कक्षा दस हिंदी का पेपर। देखिए, आपको हम बता दें कि सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है, जिसमें से आपको पचास ऑब्जेक्टिव बनाना है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए क्या है। पहला क्वेश्चन है, भारत में जाति प्रथा का मुख्य कारण क्या है? तो आपको हम बता दें, उद्योग धंधों की कमी। आंसर हो जाएगा सी नंबर। बीस के दांत शीर्षक पाठ की विद्या है कहानी। आंसर हो जाएगा बी नंबर। किस गवर्नर जनरल के समय एक सौ बहत्तर दारिस नामक सोने से भरा घड़ा मिला था? ठीक है, तो आंसर हो जाएगा आपके वारेन हेस्टिंग्स। आंसर हो जाएगा सी नंबर। पुराने का मोह सब समय वांछनीय ही नहीं होता, यह पंक्ति किस शीर्षक पाठ की है? तो आंसर हो जाएगा आपका नाखून क्यों बढ़ते हैं, ए नंबर। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, मछली किस प्रकार की कहानी है? मछली किस प्रकार की कहानी है? तो मनोवैज्ञानिक। आंसर हो जाएगा आपका ए नंबर। मेरा धर्म कैद खाने का धर्म नहीं है, यह पंक्ति किस शीर्षक पाठ की है? तो आंसर हो जाएगा आपका शिक्षा और संस्कृति, सी नंबर। लेखक आविनियो क्या साथ लेकर गए थे? क्या साथ लेकर गए थे? तो आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर, यानी पुस्तक और टाइ टाइपराइटर और टेप्स। आंसर हो जाएगा बी नंबर। किसके बिना प्राणी को मुक्ति नहीं मिलती है? तो गुरु ज्ञान के बिना। आंसर हो जाएगा सी नंबर। अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन है, स्वायत्ता एवं छंद के सिद्ध कवि थे। तो सिद्ध कवि थे आपका आंसर हो जाएगा रसखान, ए नंबर। धनानंद किस भाषा के कवि है? धनानंद किस भाषा के कवि है? तो आपका आंसर हो जाएगा ब्रज भाषा। आंसर हो जाएगा बी नंबर। आम शब्द का पर्यायवाची शब्द कौन है? आम शब्द का पर्यायवाची हो जाएगा आपका रसाल। आंसर हो जाएगा डी नंबर। निम्न में शुद्ध शब्द कौन है? इसमें से शुद्ध कौन है आपको बताना है। तो अनधिकार है। आंसर हो जाएगा ए नंबर। आमरण, आमरण शब्द में उपसर्ग है, आमरण आ रहा है। देखिए आमरण, आमरण में आ आ रहा है तो ये आपका शुरू जो वाला जो शब्द होता है वो उपसर्ग कहलाता है। आ आ रहा है तो आंसर हो जाएगा आपका ए नंबर। मानव मुक्ति के पुरोधा किसे कहा गया है? ठीक है, तो आंसर हो जाएगा आपका चौदह नंबर का सी, यानी कि भीमराव अंबेडकर को। आंसर हो जाएगा सी नंबर। मैं तो खोखा को इंजीनियर बनाने जा रहा हूँ, यह कथन किसका है? यह कथन जो है सेन साहब का है। आंसर हो जाएगा ए नंबर। हितोपदेश का जर्मन भाषा में अनुवाद किसने प्रकाशित जो है करवाया? तो आंसर हो जाएगा आपका मैक्स मूलर, बी नृवंश विद्या का संबंध किससे है? तो आपका आंसर होगा मनोविज्ञान, मानव विज्ञान से है, तो आंसर हो गया बी नंबर। किस देश के लोग बड़े बड़े नख पसंद करते थे? तो आंसर हो जाएगा अठारह के डी, यानी कि गौड़ देश के, आंसर हो गया डी नंबर। सूर्य नामक पुस्तक किन की रचना है? तो आंसर हो जाएगा आपका गुणाकर मूल्य, सी नंबर आंसर हो जाएगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेवारी भाषा किस लिपि में लिखी जाती है? किस भाषा में लिखी जाती है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका बीसवें नंबर क्वेश्चन का देवनागरी में लिखा जाता है, आंसर हो गया ए नंबर। दुर्गंध शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? दुर्गंध है तो दो जोड़ गंध, आंसर हो जाएगा डी नंबर। ड का उच्चारण स्थान क्या है? ड, ड का उच्चारण स्थान क्या होता है बताना है। तो इसका उच्चारण होता है कंठ से। ड, ड बोलिए, देखिए कंठ से बोला जा रहा है, आंसर हो गया ए नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोहा शब्द है, तो लोहा शब्द जो है आपका पुल्लिंग है, आंसर हो गया बी नंबर। कलम शब्द कौन संज्ञा है? कलम शब्द जो है आपका जातिवाचक है, ए नंबर आंसर हो गया। नाच न जाने आंगन टेढ़ा लोकोगीत का क्या अर्थ है? इसका मतलब क्या अर्थ है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी नंबर, काम न जानना और बहाना बनाना, सी नंबर आंसर हो गया। गुण शब्द का विलोम क्या होगा? गुण शब्द का विलोम जो है आपका जो है हो जाएगा दोष। प्रत्येक शब्द कौन समास है? प्रत्येक शब्द में जो है कौन सा समास है? तो अव्ययी भाव है, आंसर हो गया आपका ये नंबर। राम खाता होगा कौन काल है? राम खाता होगा, तो राम खाता होगा ये आपका जो है संदिग्ध यानी कि वर्तमान काल है, ठीक है, तो आंसर हो जाएगा बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सभा शब्द कौन संज्ञा है? सभा शब्द जो है आपका समूहवाचक है। आग शब्द है, आग शब्द जो है आपका तद्भव है, आंसर हो गया बी नंबर। मंगम्मा मिठाई किसके लिए ले जा रही थी? मंगम्मा जो है पोता के लिए ले जा रही थी, आंसर होगा ए नंबर। ढहते विश्वास कहानी में किस राज्य को बाढ़ एवं सूखा से प्रभावित दिखाया गया है? तो आंसर हो जाएगा आपका उड़ीसा को दिखाया गया है, ए नंबर। पहले दिन पपाती को क्या था? तो आंसर हो जाएगा तैंतीस का आपका सी, बुखार था उसको। बढ़ते विश्वास कहानी में स्कूल कहाँ है? ढहते विश्वास कहानी में स्कूल कहाँ है? ढहते, आंसर हो जाएगा टीले के नीचे, आंसर हो जाएगा आपका बी नंबर। अगला क्वेश्चन है आपका, सीता के बेटों ने सीता को कितने रुपये माहवारी खर्च देने का निर्णय लिया? तो आंसर हो जाएगा आपका पचास रुपये, बी नंबर। अच्छे लड़के परिश्रमी होते हैं, कौन वाक्य का उदाहरण है? तो सरल वाक्य है, आंसर हो जाएगा बी नंबर। संतू मछली लेकर क्यों भागा? संतू मछली लेकर बेचने के लिए भागा, तो आंसर हो जाएगा बी नंबर। एक वृक्ष की हत्या किस कविता संग्रह से संकलित है? तो आंसर हो जाएगा आपका इन दिनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नदी के दीप किस कवि की रचना है? नदी के दीप किस कवि की रचना है? तो आंसर हो जाएगा आपका सच्चिदानंद और हीरानंद वात्स्यायन अयोग्य, डी नंबर। सदियों की ठंडी बुझी राग सुगबुगा उठी मिट्टी सोने का ताज पहन इठलाती है, किस कविता की पंक्ति है? तो आंसर हो जाएगा आपका डी नंबर, जनतंत्र का जन्म, डी नंबर आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, जिंदगी और जो किस लेख किस लेखक की रचना है? तो आंसर हो जाएगा आपका अमरकांत, डी नंबर। बहादुर को लेकर कौन आया था? बहादुर को लेकर कौन आया था? तो लेखक की साला, आंसर हो जाएगा बी नंबर। लेखक रामविलास शर्मा के गांव का क्या नाम था? तो आपको हम बता दें नाम था ऊंच गांव सानी, बी नंबर। पंडित बीर पंडित बिरजू महाराज किस घराने के वंशराज थे? तो आपका आंसर हो जाएगा लखनऊ घराने के, बी नंबर। हाँ, भौतिकवाद का अर्थ भाग्यवाद नहीं है, किस निबंध के पंक्ति है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका परंपरा का मूल्यांकन, बी नंबर। बिरजू महाराज का संबंध है, बिरजू महाराज का संबंध है इनमें से कोई नहीं, क्योंकि उनको तबला वादन से भी नहीं था, बांसुरी से भी नहीं था और संतूर वादन से भी नहीं था। निम्न में निश्चय शब्द का विलोम कौन होगा? निश्चय, निश्चय शब्द का हो जाएगा अनिश्चित, सी नंबर आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वास्तविक शब्द में पड़ता है वास्तविक, तो वास्तविक शब्द वास्तविक आ रहा है, क आ रहा है, इक, वास्तविक इक, आंसर हो जाएगा डी नंबर। रुचि शब्द का विशेषण है रुचि, रुचि शब्द का विशेषण है रुचिकर, ए नंबर। महाशय शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या है? महाशय शब्द का स्त्रीलिंग हो जाएगा महाशया, आंसर हो जाएगा आपका बी नंबर।